एक Movie आई है Netflix पर Bhakshak नाम से, मैंने देखी, जो basically child abuse and violence पर बेस्ड Movie है। तो ये दो घंटे पंद्रह मिनट की ये Film कैसी है, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Film के स्टार्टिंग में ही Disclaimer के जरिए हमें यह बताया जाता है कि Film कुछ एक रियल इवेंट से इंस्पायर्ड है या उस पर बेस्ड है। And when I realised after watching the whole movie कि सच में रियल इवेंट्स पर बेस्ड ये Movie अगर है तो शर्म आती है ऐसी दुनिया में रहने की। मैं सच बोल रहा हूं, जहां ऐसे लोग भी रहते हैं जिनके सीने में यार दिल नाम की चीज ही नहीं है। इस Film का टॉपिक बहुत ही ज्यादा Sensitive है, जिसकी सेंसिटिविटी का अंदाजा आपको इस Film के शुरू होते ही लग जाएगा। Film का फर्स्ट सीन ही देखने बैठा एंड I was like, भाई कितनी हिम्मत होनी चाहिए किसी मेकर में ऐसे टॉपिक पर Film बनाने के लिए। Film में एक अनाथालय है जहां कुछ लड़कियां रहती है, पर वहां उनके साथ हमेशा दुष्कर्म किए जाते हैं जिनकी भनक आम लोगों तक नहीं रहती। एंड किसी इंटरनल सोर्स के थ्रू एक पत्रकार का रोल कर रही Bhumi Pednekar को ये न्यूज मिल जाती है, जिसके ऊपर वो जी जान लगाकर पीछे पड़ जाती है। रिजल्ट क्या और कैसे निकलता है वो आप Movie में ही देख लेना। But I really want to thank इनके मेकर्स को जिन्होंने ऐसे टॉपिक को सामने लाया और जिस तरह से ऐसे sensitive topic को हैंडल करते हुए सभी एक्टर्स ने परफॉर्म किया है, भाई मानना पड़ेगा। Film भले ही दो घंटे पंद्रह मिनट की हो, लेकिन इसका एक एक सीन डीप है। एंड एक बात जरूर बोलना चाहूंगा कि ये Film हर किसी के लिए तो नहीं है, लेकिन हर किसी ने देखनी जरूर चाहिए, क्योंकि हमें नहीं पता कि घर के अलावा बाहर दुनिया में क्या ही हो रहा है। रेप, वायलेंस, छेड़खानी, दंगे वगैरह वगैरह, जिसके ऊपर कोई बोलना भी चाहे या एक्शन लेना चाहे तो पहले तो उसका मुंह चुप करवाया जाता है सिस्टम के ही थ्रू, बात दबाई जाती है सिस्टम के ही थ्रू, एंड बाद में जब सच सामने आता है तो यही सिस्टम सब कुछ ठीक कर भी देती है। Sad but true. तो यहाँ इस Film में सिस्टम के कुछ बुरे लोग, कुछ अच्छे लोग कैसे होते हैं और किस हद तक जा सकते हैं, सब कुछ बताया गया है। जिसमें Bhumi Pednekar की एक्टिंग तो बढ़िया है ही, लेकिन भाई ये हमारे सीआईडी वाले अभिजीत कमाल के टैलेंटेड इंसान हैं। इनके इस Film के अंदर वाली एक्टिंग को देखकर आपको उन पर गुस्सा आएगा, आपका मन करेगा कि अंदर घुस के मारो साले को। ऐसा रियल टाइम एक्टिंग की है उन्होंने। साथ ही स्पेशल मेंशन करना चाहूंगा दुर्गेश कुमार, वो नहीं अपने पंचायत वाले, देख रहा है Binod, वो वाले, उनका भी एकदम खास रोल है इस Film में। वैसे बता दूं कि ये Film Redchillies वालों ने प्रोड्यूस की है। I know Redchillies को हम वीएफएक्स के लिए जानते हैं, बट यहाँ वीएफएक्स दिया है ओल्ड मंक स्टूडियोज ने। ओल्ड मंक। वैसे Film का टॉपिक, एक्टिंग, बीजीएम, परफॉर्मेंस सब कुछ एकदम सही था। एंड स्पेशली लास्ट में Bhumi Pednekar का एक कैमरा में सीधा लोगों की तरफ देखते हुए मोनोलॉग है। भाई हार्ड हिटिंग है वो मोनोलॉग। ऐसा हिट करेगा वो मोनोलॉग कि आपको खुद को महसूस होने लगेगा कि भाई आज से मैं सब बुरे काम बंद कर दूंगा। बाकी ओवरऑल Film के सब्जेक्ट एंड इसके प्रेजेंट करने के स्टाइल को देखते हुए मैं दूंगा इस Film को four out of five stars.